नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज से फिर से lekhpal की जो क्लास है वो कंटिन्यू हो जाएगी। और अभी तक आपको जो है वीडियो नहीं मिल पा रहा था, जिसका कारण था कि मेरे एग्ज़ाम्स थे और एग्ज़ाम्स की वजह से थोड़ा सा जो शेड्यूल था वह गड़बड़ हो गया था। लेकिन अब से सब एग्ज़ाम अब कंप्लीट हो चुके हैं, अब हम बिल्कुल फ्री हैं, अब हमारा सारा फोकस lekhpal की परीक्षा पर रहेगा। तो आज से lekhpal की क्लासेस फिर से शुरू होने जा रही हैं। जितनी भी क्लासेस पेंडिंग हैं, जीके, जीएस, आपकी हिंदी की, इसके अलावा करंट अफेयर्स की, इसके अलावा आपकी हो गई जो ग्रामीण परिवेश की क्लास, आज से फिर से सब कंटिन्यू क्लास हो जाएंगी। तो आज से यह हमारी पहली क्लास है। आज हम देखेंगे भारत के भूगोल को। भारत के भूगोल के जितने भी इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज बन सकते हैं, जो आपके lekhpal की परीक्षा के लिए ज़रूरी हो सकते हैं, उनको आज से हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। इसके अलावा आज एक और वीडियो आपको मिलेगा जो आपका होगा भारत के संविधान पर आधारित, यानी कि इंडियन पॉलिटी पर आधारित एक और वीडियो जो है आपको आज मिलेगा। यानी कि आज आपको दो वीडियो मिलेंगे। एक तो पहला वीडियो ये है आपका भारत के भूगोल का, और दूसरा वीडियो जो आपको मिलेगा शाम तक वो होगा किसका, इंडियन पॉलिटी का। तो जीएस के जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक बन सकते हैं उनको हम जल्दी से जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो आपकी ग्रामीण परिवेश की क्लास है वो जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये हमारी आज की पहली क्लास है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो भारत के भूगोल का पहला वीडियो है इसमें हमने कौन-कौन से बेहतरीन, अ, प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, और निम्नलिखित कथनों के बारे में आपको बताना है कि कौन सा कथन जो है भारत के बारे में एकदम सटीक है, एकदम सही है। आपको उस कथन की पहचान करनी है जो भारत के संदर्भ में एकदम सही दिया गया है। तो चलिए चारों कथनों को पढ़ लेते हैं पहले। तो पहला कथन क्या कह रहा है, यह भारत जो है विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। प्रश्न में क्या कह रहा है, भारत जो है विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल के मामले में। तो पहला कथन आपका बिल्कुल सही दिया गया है, भारत जो है क्षेत्रफल के मामले में विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, पहला कथन आपका बिल्कुल सही है। दूसरा कथन क्या कह रहा है, यह स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल का लगभग 2.4% भाग अधिकृत किए हुए, यानी कि टोटल जो अ-, स्थल मंडल है, टोटल स्थल मंडल का यानी कि इस पृथ्वी के टोटल भूभाग का जो है 2.4% जो एरिया है वह भारत के पास, यही कथ-, यही कथन में कहा गया है। तो यह कथन भी आपका बिल्कुल सही दिया गया है, इसके बारे में आपको याद रखना है।
इसके बाद भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का लगभग सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। तो ये फैक्ट भी आपका बिल्कुल सही दिया गया है। भारत की जो जनसंख्या है यह पूरे विश्व की जनसंख्या का लगभग साढ़े साढ़े सत्रह प्रतिशत है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा भारत जो है जनसंख्या के मामले में पूरे विश्व में दूसरे स्थान पे आता है और पहले स्थान पर आपको मिलेगा चीन तथा भारत जो है जनसंख्या के मामले में सेकेंड पोजीशन पर है। इसके अलावा पूरे पूरे विश्व की जो जनसंख्या है, पूरे विश्व की जनसंख्या का साढ़े सत्रह प्रतिशत जो भाग है वो केवल भारत में निवास करता है। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। इसके बाद अगला फैक्ट क्या दिया गया है, भारत के पूर्वी व पश्चिमी छोर में दो घंटे का अंतराल है, यानी कि भारत का जो सबसे ये इसके थ्रू आप समझिए तो भारत का जो सबसे पूर्वी वाला एरिया होगा ये आपका सबसे पश्चिमी वाला एरिया होगा। तो यानी कि सबसे पूर्वी से लेके सबसे पश्चिमी वाला जो एरिया है इन दोनों के मध्य जो है दो घंटे का अंतराल होता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है कथन में कहा गया है। यानी कि चारों जो कथन आपके सामने दिए गए हैं ये भारत के संदर्भ में बिल्कुल सही दिए गए हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। यानी कि ऑप्शन आपका ई वाला जो है बिल्कुल सही होएगा। उपर्युक्त सभी कथन जो है आपके एकदम सही दिए गए हैं। भारत विश्व में क्षेत्रफल के मामले में सातवां स्थान पर आता है। पूरे धरती का जितना भी भूभाग है उस भूभाग का दो दशमलव पाँच प्रतिशत जो एरिया है भारत के पास है, यानी कि भारत के पास भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है सबसे पहले याद कर लीजिए आप। भारत का क्षेत्रफल आपको मिलेगा बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। तो यह जो क्षेत्रफल या जो एरिया है पूरे विश्व के एरिया का लगभग दो दशमलव चार प्रतिशत है जो केवल भारत के पास है। ये बात इसमें कही गई है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तो ये क्षेत्रफल आप याद रखिएगा, एग्जैक्ट फिगर आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का क्षेत्रफल है, इसके बारे में आपको याद रखना है। तो इस प्रकार से आपका जो चारों कथन है आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है देख लीजिए यहाँ पे, केंद्र शासित प्रदेश एक तरफ दिए गए हैं आपको और एक तरफ उनकी राजधानियां दी गई हैं, तो आपको इनको सुमेलित करना है। फटाक से इसको सुमेलित कीजिए आप। तो चंडीगढ़ की राजधानी क्या होती है? तो चंडीगढ़ की चंडीगढ़ ही होती है, तो ए का आपका ए हो जाएगा। लक्षद्वीप की राजधानी कवरत्ती होती है, तो बी का आपका क्या हो जाएगा? बी का आपका हो जाएगा <clears throat> Kavaratti किसमें थ्री हो जाएगा। अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर होती है, तो सी का आपका हो जाएगा एक हो जाएगा।
सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे लिखिए यहाँ पे, हाँ तो आपका चार का क्या हो जाएगा यहाँ पे इस प्रकार से, चंडीगढ़ का ए का फोर हो जाएगा, ऐसे लिखिए ना, हाँ ए का फोर हो गया। उसके बाद लक्षद्वीप का आपका हो जाएगा कवरत्ती हो जाएगा, यानी कि बी का आपका हो जाएगा थ्री हो जाएगा। अंडमान निकोबार का आपका हो जाएगा पोर्ट ब्लेयर, यानी कि सी का आपका हो जाएगा वन हो जाएगा। और पुडुचेरी का आपका हो जाएगा पुडुचेरी, यानी कि डी का आपका हो जाएगा दो हो जाएगा, यानी कि चार तीन एक दो आपका राइट आंसर हो जाएगा। चंडीगढ़ की राजधानी होती है चंडीगढ़, लक्षद्वीप की कवरत्ती हो जाएगी, अंडमान निकोबार की आपकी हो जाएगी पोर्ट ब्लेयर और पुडुचेरी की हो जाएगी आपकी क्या, तो पुडुचेरी की राजधानी हो जाएगी पुडुचेरी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में हमारे देश में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो वर्तमान में टोटल आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। वर्तमान में कितने केंद्र शासित प्रदेश हमारे हैं, तो टोटल आठ केंद्र शासित प्रदेश वर्तमान में हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं टोटल आपके आठ केंद्र शासित प्रदेश वर्तमान में है, यानी कि यूटी यानी कि यूनियन टेरिटरी की यहाँ पे बात हो रही है। तो दिल्ली इसमें से आपका राजधानी वाला एरिया है, राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश है दिल्ली। इसके बाद अंडमान निकोबार द्वीप समूह हो गया, चंडीगढ़ हो गया, दादरा और नगर हवेली एवं दमन एवं दीव हो गया, यानी कि दादरा और नगर हवेली और दमन एवं दीव को मिलाकर एक में कर दिया गया था, जिस कारण से पहले आपके नौ यूटी थे लेकिन अब टोटल आठ रह गए हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद इसके बाद आपका लक्षद्वीप हो गया, लक्षद्वीप के बाद पुडुचेरी हो गया, पुडुचेरी के बाद आपका जम्मू और कश्मीर हो गया। और जम्मू कश्मीर जो है इसको प्रभाव में लाया गया था इकतीस अक्टूबर 2019 को यह यूटी बना था। और इसके बाद लद्दाख भी आपका इकतीस अक्टूबर 2019 को यूटी यानी कि यूनियन टेरिटरी बना था। तो ये आठ इंपॉर्टेंट हमारे यूटी हैं, यूनियन टेरिटरी हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसके बाद अगला आपके सामने है, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है आपसे पूछा गया यहाँ पे। <clears throat> तो भारत का कुल क्षेत्रफल मैंने आपको अभी बताया था बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। यह पूरे विश्व के मतलब पूरे भूभाग का, पूरे विश्व के भूभाग का दो दशमलव चार प्रतिशत है। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है कि पूरे भौगोलिक क्षेत्रफल का, पूरे विश्व के भौगोलिक क्षेत्रफल का यह दो दशमलव चार प्रतिशत है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। भारत का पूर्व से लेके पश्चिम का अधिकतम विस्तार यहाँ पे पूछा गया, यानी कि भारत का पूर्व से, यानी कि ये पूर्व हो गया और ये आपका पश्चिम हो गया, तो भारत का पूर्व से लेके पश्चिम तक की लंबाई आपसे पूछी गई है कितनी है।
तो भारत की पूर्व से लेकर पश्चिम तक की लंबाई आपको मिलेगी 2933 किलोमीटर। इसके बारे में आपको याद रखना है। पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई आपकी है 2933 किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैप के थ्रू आप देख लीजिए इसको, यहाँ से यहाँ से पश्चिम हो गया ये, आइए आपका, ये आपका पश्चिम हो गया और ये आपका पूर्व हो गया। तो यहाँ से लेके आपकी यहाँ तक की जो लंबाई टोटल है 2933 किलोमीटर है। वहीं उत्तर से लेकर दक्षिण तक की कुल लंबाई आपकी है 3214 किलोमीटर। तो दोनों फैक्ट आपको याद रखना है। उत्तर से दक्षिण तक अधिकतम जो विस्तार है वो है 3234 किलोमीटर और पूर्व से लेकर पश्चिम तक जो अधिकतम विस्तार है वो है 2933 किलोमीटर। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। एग्जाम में ये डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद ऑप्शन में आप देख पा रहे हैं ऑप्शन डी वाला 15,200 वर्ग किलोमीटर, ये क्या है? तो यह टोटल स्थलीय सीमा की लंबाई है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसका एग्जैक्ट फिगर मैं आपको बता दूं, आ, कुछ आपको स्रोत में आपको मिलेगा यह 15,200 वर्ग किलोमीटर कुल स्थलीय सीमा की लंबाई, और कुछ स्रोत में आपको मिलेगा 15,106.7 किलोमीटर। तो अलग-अलग स्रोत में कुछ अलग-अलग जानकारियां दी गई हैं, थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। तो कुछ स्रोत में आपको मिलेगा कि कुल स्थलीय सीमा की लंबाई भारत की है 15,106.7 किलोमीटर, वहीं कुछ स्रोत में आपको मिलेगा 15,200 किलोमीटर कुल स्थलीय सीमा की लंबाई है भारत की। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है आपसे पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो भारत किस गोलार्ध में स्थित है, फटाक से इसका जवाब देने की आप कोशिश कीजिए। तो भारत की अवस्थिति आपको मिलेगी उत्तर पूर्वी गोलार्ध में, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत जो है उत्तर पूर्वी गोलार्ध में अवस्थित है, स्थित है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। और निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है, इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है, सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सा है, सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है और सबसे इसके अलावा उत्तरी बिंदु कौन सा है। चारों बिंदु जो है आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे गए हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। तो इन चारों के बारे में यहाँ पे आप बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आइए स्टार्ट करते हैं ऊपर से, यानी कि उत्तर से स्टार्ट करते हैं। तो भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, तो आइए देख लेते हैं। तो भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है जम्मू कश्मीर में आपको मिलेगा इंदिरा कॉल, यानी कि ऑप्शन ए वाला जो आपका है यह भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है, यानी कि सबसे नॉर्थ वाला बिंदु है।
इसके बाद किबिथू है, आप देख रहे हैं ऑप्शन में, किबिथू जो है भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है, यानी कि सबसे ईस्टर्न एरिया आपका कौन सा है, यह आपको मिलेगा अरुणाचल प्रदेश में। तो किबिथू जो है भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है। उसके बाद गुहार मोती, गुहार मोती भारत का सबसे जो है वेस्टर्न एरिया है, सबसे पश्चिमी एरिया है, सबसे पश्चिमी बिंदु है गुहार मोती, जो कि गुजरात के कच्छ जिला में मिलेगा आपको गुहार मोती। इसके बाद इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट को हम पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से भी जानते हैं। आप याद रखिएगा, इसको हम पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से भी जानते हैं इंदिरा पॉइंट को। और इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु यानी कि सबसे साउदर्न पॉइंट आपका कौन सा है, तो इंदिरा पॉइंट है। तथा यह जो इंदिरा पॉइंट है जिसको हम पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से भी जानते हैं, यह ग्रेट निकोबार द्वीप में स्थित है। इसके बारे में भी आपको याद रखना है। इंदिरा पॉइंट जो है यह ग्रेट निकोबार द्वीप में अवस्थित है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। चारों बिंदुओं के बारे में मैंने आपको बता दिया। सबसे उत्तरी बिंदु आपका है इंदिरा कोल जो कि जम्मू कश्मीर में है। सबसे पूर्वी बिंदु आपका किबिथू है जो कि अरुणाचल प्रदेश में आपको मिलेगा। सबसे पश्चिमी बिंदु आपको मिलेगा गुहार मोती जो कि गुजरात के कच्छ जिला में आपको मिलेगा। और सबसे दक्षिणतम बिंदु यानी कि सबसे दक्षिणी बिंदु भारत का है इंदिरा पॉइंट, जिसको हम पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से भी जानते हैं। यह आपको मिलेगा कहाँ पर, तो ग्रेट निकोबार द्वीप में। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं, भूलने नहीं है। अगला प्रश्न आपके सामने है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती? आपसे पूछा जा रहा है कि जो कर्क रेखा है, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, यह भारत के आपको भारत के किस राज्य से नहीं होकर गुजरती है, दिए गए ऑप्शन के अनुसार। तो दिए गए ऑप्शंस के अनुसार जो है भारत के उत्तर प्रदेश से जो है आपकी कर्क रेखा नहीं गुजरती है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। बाकी झारखंड, त्रिपुरा और राजस्थान, इन तीन राज्यों से जो है कर्क रेखा गुजरती है, लेकिन उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कर्क रेखा जो है भारत के एकदम बीचों बीच से होकर गुजरती है। टोटल आठ राज्यों को काटते हुए। आठ राज्य कौन कौन से हैं एकदम क्रम में आपको पता होना चाहिए। तो हम स्टार्ट करते हैं पश्चिम से पूर्व की तरफ, यानी कि वेस्ट से आपका ईस्ट की तरफ। तो गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। तो ये आठ राज्य हैं जहां से आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा गुजरती है। तो इसको आप याद कर लीजिएगा, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, <clears throat> Chhattisgarh, Jharkhand, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, ये आठ राज्य हैं जहां से आपकी कर्क रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है। इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर आपकी मानक समय रेखा नहीं गुजर, मतलब मानक समय रेखा गुजरती है, आपसे पूछा जा रहा है। <coughs> तो आपकी जो मानक समय रेखा है यह टोटल जो है आपके चार राज्यों से होकर गुजरती है, सॉरी पांच राज्यों से होकर गुजरती है, पांच राज्यों से होकर गुजरती है आपकी मानक समय रेखा। इनमें से उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया, इसके अलावा आपका कौन सा हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया और आंध्र प्रदेश हो गया। ये पाँच राज्य हैं जहाँ से आपकी मानक समय रेखा गुजरती है भारत में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इन मानक समय रेखा को याद करने की एक ट्रिक है, आप मौका याद कर लीजिएगा, M O you C A मौका, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ M O you C A. इसके इस ट्रिक के माध्यम से आप पाँच राज्यों को याद कर सकते हैं जहाँ से आपकी मानक समय रेखा गुजरती है। एम से मध्य प्रदेश, ओ से उड़ीसा, यू से उत्तर प्रदेश, सी से छत्तीसगढ़ और ए से आपका आंध्र प्रदेश। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ पे पूरी डिटेल अपलोड की हुई है मैंने मानक समय रेखा से रिलेटेड। तो इलाहाबाद के नैनी से गुजरने वाली साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को हम मानक समय रेखा मानते हैं। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, किसे हम मानक समय रेखा मानते हैं, तो साढ़े बयासी जो आपका है 82.5 डिग्री जो है पूर्वी देशांतर, इसी को रेखा को हम क्या कहते हैं, तो मानक समय रेखा कहते हैं। यह मानक समय रेखा जो है ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटा आगे है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यह पाँच राज्यों से होकर गुजरती है, आप याद कर लीजिएगा, यह जो है पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। ये पाँच राज्य कौन कौन से हैं, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, <clears throat> छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा हो गया और आंध्र प्रदेश हो गया। तो ये टोटल आपके पाँच राज्य हैं जहाँ से आपकी मानक समय रेखा होकर गुजरती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे आप इस प्रकार इसको लिख सकते हैं, बयासी डिग्री आपका तीस मिनट, बयासी डिग्री आपका तीस मिनट पूर्वी देशांतर जो रेखा होती है उसको हम कहते हैं मानक समय रेखा। आप इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, लेकिन हम इसको साढ़े बयासी भी पढ़ लेते हैं तो दोनों में कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होनी चाहिए। तो इसके बाद अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। मानक समय रेखा और कर्क रेखा एक दूसरे को कहाँ पर काटती हैं आपसे पूछा जा रहा है। तो मानक समय रेखा और आपकी जो कर्क रेखा है एक दूसरे को आपस में छत्तीसगढ़ में काटते हैं। कहाँ पर? तो एक दूसरे को आपस गढ़ में, आपस में ये छत्तीसगढ़ में काटते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो जाएगा छत्तीसगढ़ में। क्षेत्रफल के दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, आपसे पूछा जा रहा है एरिया के मामले में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है। तो इसका जवाब मैं आपको दे देता हूँ। अकॉर्डिंग टू माजिद हुसैन की जो आपकी इंडियन ज्योग्राफी की बुक है, माजिद हुसैन की जो माजिद हुसैन की जो इंडियन ज्योग्राफी वाली बुक है उसमें दिया गया है कि सबसे बड़ा जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश है वो है जम्मू कश्मीर। इनके अकॉर्डिंग जो भारत का कुल क्षेत्रफल है वो है, मतलब जम्मू कश्मीर का जो कुल क्षेत्रफल है दो लाख बाईस हजार दो सौ छत्तीस, दो सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर। ये कुल टोटल एरिया की हम बात कर रहे हैं। इसमें आपको मिलेगा दो लाख बाईस हज़ार दो सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर एरिया में आपको मिलेगा। इसमें आपका जो पीओके वाला एरिया, जो पाकिस्तान के कब्जे वाला जो एरिया है, उसको भी इसमें सम्मिलित किया गया, यानी कि टोटल अठहत्तर हजार एक सौ चौदह वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल जो पाकिस्तान के कब्जे में उसको भी इसमें सम्मिलित किया गया है। और इसके अलावा इक्यावन सौ अस्सी यानी कि पाँच हज़ार एक सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर का जो एरिया है जो चीन के अधिकार में है उसको भी सम्मिलित किया गया, यानी कि टोटल एरिया को इसमें सम्मिलित करके दिखाया गया है कि जम्मू कश्मीर का टोटल एरिया आपका है दो लाख बाईस हजार दो सौ छत्तीस किलोमीटर। इस हिसाब से जम्मू कश्मीर जो है भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। टोटल एरिया कितना है जम्मू कश्मीर का? तो दो लाख बाईस हजार दो सौ छत्तीस किलोमीटर इस एरिया में आपको मिलेगा। जो पाकिस्तान के कब्जे में हमारा जो जम्मू कश्मीर वाला एरिया पीओके वाला है उसको भी इसमें सम्मिलित किया गया है इस क्षेत्रफल में। और इसके अलावा चीन के कब्जे में जो एरिया है हमारा उसको भी इसमें सम्मिलित किया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और इसके अलावा लद्दाख का सब, लद्दाख का क्षेत्रफल कुल कितना है? तो लद्दाख का कुल क्षेत्रफल है उनसठ हजार एक सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, उनसठ हजार एक सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर टोटल लद्दाख का क्षेत्रफल है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। लद्दाख में दो जिले आपको मिलेंगे, लेह और कारगिल, इंपॉर्टेंट है। लद्दाख में कितने जिले हैं? तो लद्दाख में दो जिले हैं, पहला लेह हो गया और दूसरा आपका कारगिल हो गया। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश का सोनभद्र जिला कितने राज्यों से सीमा साझा करता है? आपसे पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश का जो सोनभद्र जिला है यह कितने राज्यों से सीमा साझा करता है? तो आप याद कर लीजिएगा, एकमात्र ऐसा जिला सोनभद्र है जो चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। आप याद कर लीजिएगा, चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। ये चार राज्य कौन कौन से हैं? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड। ये फैक्ट आपको याद रखना है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार और झारखंड, ये चार राज्य हैं जिससे आपका सोनभद्र जो जिला उत्तर प्रदेश का यह सीमा साझा करता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, चार राज्यों से। पुडुचेरी एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश है जो कितने राज्यों में फैला आपसे पूछा जा रहा है। तो आप याद कर लीजिएगा, जो पुदुचेरी है यह टोटल तीन राज्यों में फैला हुआ है। एक हो गया आपका आंध्र प्रदेश, दूसरा आपका हो गया तमिलनाडु और तीसरा आपका हो गया केरल। तो कौन-कौन से एरिया हैं जो इन राज्यों में पुडुचेरी के हैं? तो आपको मिलेगा आंध्र प्रदेश में यनम, आप याद कर लीजिएगा, आंध्र प्रदेश में यनम, यनम जो है आपको मिलेगा आंध्र प्रदेश में, यह पुडुचेरी का भाग है। इसके बाद आपको मिलेगा तमिलनाडु में कराईकल, कराईकल, कराईकल जो है तमिलनाडु में मिलेगा, यह भी आपका पुडुचेरी का एरिया है। और इसके बाद माहे, माहे आपको मिलेगा कहाँ पर? तो केरल में मिलेगा, यह भी आपका किसका एरिया है? तो यह भी आपका एरिया है पुडुचेरी का। तो इस प्रकार से पुडुचेरी जो टोटल तीन राज्यों में फैला हुआ है, यनम आंध्र प्रदेश, कराईकल तमिलनाडु, माहे केरल। ये ये जानकारी आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत का सबसे छोटा समुद्र तट रेखा वाला राज्य कौन सा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। सबसे बड़ा तटरेखा किसकी, सबसे छोटी तटरेखा किसकी, आपके पता होना, आपको पता होनी चाहिए। तो भारत में सबसे छोटी तटरेखा वाला आपका राज्य है गोवा है, और सबसे बड़ी तटरेखा वाला राज्य आपका है गुजरात है। और दूसरी याद रखिएगा, भारत की दूसरी सबसे बड़ी समुद्र समुद्री तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो दूसरी सबसे बड़ी समुद्री तटरेखा वाला राज्य आपको मिलेगा क्या? तो आंध्र प्रदेश। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। भारत में सबसे बड़ी समुद्री तटरेखा वाला राज्य आपका गुजरात है, और भारत में दूसरी यानी कि सेकेंड सबसे बड़ी तटरेखा वाला राज्य आपको मिलेगा आंध्र प्रदेश, और भारत का सबसे छोटा समुद्री तटरेखा वाला राज्य आपका गोवा है। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। निम्नलिखित में से वह कौन सा राज्य है जिसकी कोई अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? आपसे पूछा जा रहा है कि वह कौन सा राज्य है जिसकी कोई भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है। फटाक से इसका जवाब देने की आप कोशिश कीजिए। तो दिए गए ऑप्शंस में से किसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? तो इसमें से आपका जो छत्तीसगढ़ है, ऑप्शन के अनुसार छत्तीसगढ़ की कोई भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, उत्तर प्रदेश किससे सीमा साझा करता है? तो उत्तर प्रदेश जो है नेपाल से सीमा साझा करता है। बिहार की भी सीमा आपकी नेपाल से लगती है। इसके अलावा गुजरात जो है पाकिस्तान से सीमा साझा करता है। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है आपके एग्जाम के लिए। तो छत्तीसगढ़ जो है कोई भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करता है, इंपॉर्टेंट है। और नाइन डिग्री चैनल किसको अलग करता है आपसे पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो नाइन डिग्री चैनल जो है आपका अलग करता है मिनिकाय को लक्षद्वीप से, आप याद कर लीजिएगा, मिनिकाय को लक्षद्वीप से अलग करता है नौ डिग्री चैनल। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कौन किसको अलग करता है, पूरे चैनल को मैंने यहाँ पे अपलोड किया हुआ है। आठ डिग्री चैनल आपको मिलेगा मालदीव को मिनिकाय से, आप याद कर लीजिएगा, मालदीव को मिनिकाय से अलग करता है आठ डिग्री चैनल। वहीं नौ डिग्री चैनल आपका मिनिकाय को लक्षद्वीप से अलग करता है। इसके बाद छः डिग्री चैनल आप याद कर लीजिएगा, छः डिग्री चैनल आपका ग्रेट निकोबार को सुमात्रा द्वीप से अलग करता है, सुमात्रा द्वीप आपको मिलेगा इंडोनेशिया का। इसके बाद दस डिग्री चैनल आपका अंडमान को निकोबार से अलग करता है, अंडमान यानी कि लघु अंडमान को कार निकोबार से अलग करता है आपका दस डिग्री चैनल। वहीं ग्रेट चैनल जो है आपका इंदिरा पॉइंट को इंडोनेशिया से अलग करता है। इसके बाद आपका हो गया पाक जल संधि, यानी कि पाक स्ट्रेट आपका भारत को श्रीलंका से अलग करता है। इसके बाद कोको जल संधि, ये आपको अंडमान को कोको द्वीप जो कि म्यांमार का एक भाग है इससे अलग करता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट ये फैक्ट आपके एग्जाम के लिए हो सकता है।
तो अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का पार्ट नहीं है, सेवन सिस्टर का एरिया नहीं। आपसे आपसे पूछा जा रहा है कि सेवन सिस्टर्स जो हमारे हैं इनका एरिया कौन सा इसमें से नहीं है, कौन सा नहीं आता है सेवन सिस्टर्स के अंतर्गत। तो सेवन सिस्टर्स जिसको हम बोलते हैं, सात बहनें हम जिसको बोलते हैं, इन सात बहनों के अंतर्गत कौन सा राज्य नहीं आता है? तो आप याद कर लीजिएगा, सेवन सिस्टर के अंतर्गत आपका नहीं आता है वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल जो आपका है यह सेवन सिस्टर्स के अंतर्गत नहीं आता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, आ, याद रखना है। तो कौन कौन से राज्य हैं जो आपके सेवन सिस्टर्स के अंतर्गत आते हैं, आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं पूरी डिटेल अपलोड की हुई है मैंने। सेवन सिस्टर्स के अंतर्गत सात राज्य आपके आते हैं। अरुणाचल प्रदेश हो गया, आप याद कर लीजिएगा, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर हो गया, इसके बाद मिजोरम हो गया, मेघालय हो गया, और उसके बाद आपका हो गया नागालैंड हो गया और त्रिपुरा हो गया। तो इनको हम इन सात राज्यों को मिलाकर हम बोलते हैं सात बहन, यानी कि सेवन सिस्टर्स के नाम से इनको जाना जाता है। ये नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ पे एक छोटा सा फैक्ट मैंने और अपलोड किया हुआ है, इसको आप देख लीजिए। रेड क्लिफ रेखा जो आपकी है भारत पाकिस्तान के मध्य है, मैकमोहन रेखा आपकी भारत चीन के मध्य है और डुरंड रेखा आपकी भारत और अफगानिस्तान के मध्य है। तो दोस्तों यह छोटा सा वीडियो था, पार्ट वन था हमारा भारत के भूगोल का। I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा और इसका अगला भाग जल्दी हम अपलोड करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you. नमस्कार, <clears throat> एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों भारत के भूगोल की जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ की हम सीरीज चला रहे हैं उसका जो भाग दो है उसको आज हम यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आज का जो हमारा यह इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ का वीडियो है इसमें हमने कौन-कौन से बेहतरीन भारत के भूगोल के प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के सभी प्रश्न जो आपके होंगे इस वीडियो में आपको नदियों से रिलेटेड मिलेंगे, यानी कि भारत की नदियों से रिलेटेड होंगे। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, और निम्नलिखित में से कौन सी पूर्ववर्ती नदी का एग्जाम्पल है? पूर्ववर्ती नदी का एग्जाम्पल आपको बताना है। तो इसमें से सिंधु हो गई, सिंधु यहाँ पे है, सिंधु, ब्रह्मपुत्रा हो गई और सतलज, ये तीनों नदियाँ जो आपकी हैं ये पूर्ववर्ती नदियों का एग्जाम्पल है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। पूर्ववर्ती नदियाँ ऐसी नदियाँ होती हैं जिन जो जो है हिमालय के निर्माण से पहले से बहती आ रही हैं, तो इस प्रकार की नदियों को हम बोलते हैं पूर्ववर्ती नदियाँ। तो आप याद कर लीजिएगा, ऐसी नदियाँ जो हिमालय के निर्माण के पहले से बहती आ रही हैं उनको हम बोलते हैं पूर्ववर्ती नदियाँ। इन नदियों में आपको आपको मिलेगी सिंधु नदी, ब्रह्मपुत्रा नदी और सतलज नदी। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पूरा एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे पूरा डिटेल लिखा हुआ है। वे नदियाँ जो हिमालय निर्माण के पहले से बहती थी तथा अपनी धाराओं की दिशा में उत्थित स्थलों जैसे पर्वतों को काट कर गॉर्ज बनाकर प्रवाहित होती हैं। इस प्रकार की नदियों को बोलते हैं पूर्ववर्ती नदियां। इनका एग्जाम्पल आपको मिलेगा सिंधु, ब्रह्मपुत्र, सतलज। इनके बारे में आपको याद रखना है। अब इन तीन नदियों के बारे में आइए बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सिंधु नदी की। तो सिंधु नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो आपकी जो सिंधु नदी है इसका उद्गम होता है तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट कैलाश पर्वत श्रेणी से। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा इसकी सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? तो इसकी सहायक नदियां हैं आपकी झेलम हो गई, चिनाब हो गई, रावी हो गई, सतलज हो गई, ब्यास हो गई, ये सभी आपकी सिंधु की सहायक नदियां हैं। तथा सिंधु जो है आपकी पूर्ववर्ती नदी का एग्जाम्पल है और यह अरब की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। किसमें? तो अरब की खाड़ी में जाकर गिर जाती है आपकी सिंधु नदी। वहीं अगर हम सतलज नदी की बात करें तो सतलज नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो तिब्बत स्थित राकस झील से। आप नोट डाउन कर लीजिएगा, तिब्बत में आपको मिलेगी राकस झील। तो तिब्बत में स्थित राकस झील से जो है आपका सतलज नदी का उद्गम होता है। तो यह पहला फैक्ट आपको याद रखना है। तथा सतलज नदी की सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? तो आप याद कर लीजिएगा, स्पीति, ब्यास, ये आपकी सहायक नदियां हैं सतलज की। इसके अलावा भाखड़ा नांगल बांध जो परियोजना है आपको मिलेगी सतलज नदी पर। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। वहीं ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में हम बात करेंगे आगे के वीडियो, आगे के स्लाइड में, पूरे डिटेल में हम आगे के स्लाइड में बात करेंगे ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में। अगला प्रश्न आपके सामने है, और निम्नलिखित नदियों में से कौन पूर्ववर्ती नदी का उदाहरण है? सॉरी, पूर्वारोपित, यहाँ पे पूर्वारोपित नदी का एक उदाहरण आपको बताना है कौन सी नदी है। तो इसमें से पूर्वारोपित नदी का एग्जाम्पल आपके चंबल हो गई, स्वर्ण रेखा या सुवर्ण रेखा आप कह लीजिए इसको, हम सुवर्ण रेखा के नाम से भी जानते हैं, सुवर्ण रेखा कह लीजिए इसको। इसके अलावा आपकी हो गई सोन नदी, ये सभी आपकी पूर्वारोपित नदी का एग्जाम्पल है। तो इसके बारे में आपको याद रखना, ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, और इस प्रकार की नदियाँ जो होती हैं स्थल खंड के ढाल का अनुसरण नहीं करती। आप याद कर लीजिएगा, जो आपकी पूर्वारोपित नदियाँ होती हैं ये स्थल खंड के ढाल का अनुसरण नहीं करती हैं। तो इस प्रकार की नदियों को हम बोलते हैं पूर्वारोपित नदी। इनमें आपको मिलेगी स्वर्ण रेखा या सुवर्ण रेखा, सोन नदी, चंबल, बनास, ये सभी आपकी किस प्रकार की नदियों का एग्जाम्पल है? तो ये सभी आपकी एग्जाम्पल हैं पूर्वारोपित नदियों का। तो इसके बारे में आइए और इसके बारे में यानी कि इन सभी नदियों के बारे में ये बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्वर्ण रेखा या सुवर्ण रेखा नदी के बारे में। तो इसका उद्गम कहाँ से होता है? सुवर्ण रेखा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? सुवर्ण, तो सुवर्ण रेखा नदी का उद्गम आप नोट डाउन कर लीजिएगा। और इसका होता है आपका छोटा नागपुर के पठार से, आप नोट डाउन कर लीजिएगा, छोटा नागपुर के पठार से सुवर्ण रेखा नदी का उद्गम होता है। इसकी सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? तो कांची हो गई, आप नोट डाउन करते चलिएगा, कांची हो गई। इसके अलावा करकारी हो गई, करकारी, कांची हो गई, करकारी हो गई।
रारू हो गई, रारू, ये सभी आपकी सहायक नदियां हैं सुवर्ण रेखा की। और सुवर्ण रेखा नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? तो सुवर्ण रेखा नदी के तट पर आपको मिलेगा जमशेदपुर शहर जो है आपका सुवर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित है। इसके अलावा यह जो आपकी सुवर्ण रेखा नदी है यह बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। वहीं अगर हम सोन नदी की बात करें तो सोन नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो सोन नदी आपकी निकलती है अमरकंटक के पठार से। पहली चीज़ आपको याद रखनी है, अमरकंटक के पठार से, अमरकंटक के पठार से जो है आपकी सोन नदी निकलती है। तथा इसकी सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? तो रिहंद हो गई और कन्हर, आप याद कर लीजिएगा, रिहंद और कन्हर, ये आपकी सहायक नदियां हैं किसकी? तो आपकी सोन की। तथा यह जो सोन नदी है यह पटना के निकट गंगा नदी में मिल जाती है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, पटना के निकट गंगा नदी में जो है आपकी सोन नदी मिल जाती है, यानी कि गंगा की सहायक नदी आपकी सोन है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, पटना में यह गंगा से मिल जाती है। इसके बाद अगर हम चंबल नदी की बात करें तो चंबल नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो चंबल का उद्गम होता है विंध्य पर्वत से। कहाँ? तो विंध्य पर्वत से जो है आपका चंबल नदी का उद्गम होता है। तथा इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो काली सिंध हो गई, पार्वती हो गई, बनास हो गई, क्षिप्रा। काली सिंध, काली सिंध एक ही में है, काली सिंध, पार्वती, बनास और क्षिप्रा, ये सभी आपकी चंबल की सहायक नदियां हैं, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है देख लेते हैं यहाँ पे, आइए। और निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी का उद्गम तिब्बत के पठार से होता है? <clears throat> तो इसमें से आपकी जो तीनों नदियां हैं, सिंधु नदी हो गई, सतलज नदी हो गई, ब्रह्मपुत्रा नदी हो गई, इन सभी का उद्गम जो है आपका तिब्बत के पठार से होता है, जो मैंने आपको अभी पिछले वाले क्वेश्चन में बताया है। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस नदी को हम चंद्रभागा नदी के नाम से भी जानते हैं, आपको बताना है। तो चंद्रभागा के नाम से हम किसको जानते हैं? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? चिनाब नदी को। जो आपकी चिनाब रिवर है, चिनाब नदी है, इसको हम चंद्रभागा के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है। आइए इन चारों नदियों के बारे में वन बाय वन करके बात कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये महत्वपूर्ण नदियाँ आपके एग्जाम के लिए हो सकती हैं। तो सबसे पहले आइए बात करते हैं झेलम नदी की। तो झेलम नदी का उद्गम आप याद रखिएगा वेरीनाग झरने से होता है। कहाँ से? तो वेरीनाग झरने से जो आपकी झेलम नदी है वह निकलती है। तो पहली चीज़ आपको याद रखनी है, झेलम नदी का उद्गम कहाँ से होता है। इसके अलावा इसकी सहायक नदी आप याद कर लीजिएगा, किशन गंगा, किशन गंगा हो गई, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, आप नोट डाउन कर लीजिएगा, किशन गंगा।
किशन गंगा हो गई, इसके अलावा आपकी हो गई पोहरू, किशन गंगा हो गई, इसके अलावा पोहरू हो गई, और इसके अलावा नल्लाह सिंध, ये सभी आपकी झेलम की सहायक नदियां हैं। इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा यह जो नदी है वुलर झील से होकर बहती है, यानी कि आपकी जो झेलम नदी है यह वुलर झील से होकर बहती है तथा पाकिस्तान में जाकर यह चिनाब नदी से मिल जाती है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, पाकिस्तान में यह चिनाब नदी से मिल जाती है। इस नदी पर यानी कि झेलम नदी पर कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट परियोजनाएं हैं, आइए इनको देख लेते हैं। तो झेलम नदी पर आपको मिलेगी तुलबुल परियोजना। पहली परियोजना आपको याद रखनी है जम्मू कश्मीर में जो तुलबुल परियोजना है और उरी परियोजनाएं हैं, ये सभी आपकी झेलम नदी पर ही स्थित हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। आइए दूसरे नदी के बारे में बात करते हैं। तो चेनाब रिवर इंपॉर्टेंट है, इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो चेनाब नदी का उद्गम आप यहाँ पे देख पा रहे हैं और लाहौल क्षेत्र में बारह लाचा दर्रे के निकट से, कहाँ से? तो लाहौल क्षेत्र में बारह लाचा दर्रे के निकट से जो है आपकी चेनाब नदी निकलती है। हिमाचल प्रदेश में इसे हम चंद्रभागा के नाम से जानते हैं, आप याद कर लीजिएगा। चेनाब रिवर को जो है हिमाचल प्रदेश में हम चंद्रभागा नदी के नाम से जानते हैं। चेनाब नदी जो है बारह लाचा दर्रे के दोनों ओर से निकलने वाली चंद्र और भागा नामक नदियों के केलांग घाटी के निकट टांडी नामक स्थान पर मिलने से बनती है। तो फैक्ट आप याद रखिएगा, जो चेनाब नदी है, जो चेनाब रिवर है, यह बारह लाचा दर्रे के दोनों ओर से निकलने वाली एक नदी आपकी चंद्र हो गई और एक नदी भागा हो गई। तो ये जो चंद्र और भागा नदियां हैं, ये नदियां केलांग घाटी के निकट टांडी में आपस में मिल जाती हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और इसी को हम बोलते हैं हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा नदी। तो इसके बारे में आपको याद रखना, चेनाब का जो है हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा के नाम से चेनाब को जाना जाता है। इसके बाद चेनाब रिवर पर कौन कौन सी इंपॉर्टेंट परियोजनाएं हैं, आइए इनको देख लेते हैं। तो बगलिहार परियोजना आप याद कर लीजिएगा, चेनाब पे आपको मिलेगी बगलिहार परियोजना जम्मू कश्मीर में है। इसके अलावा सलाल परियोजना भी आपकी जम्मू कश्मीर में है। इसके अलावा दुलहस्ती परियोजना भी आपकी जम्मू कश्मीर में है। तथा ये सभी परियोजनाएं आपकी कहाँ पर बनाई गई हैं? तो ये सभी परियोजनाएं आपकी बनाई गई हैं चेनाब रिवर पर, चेनाब नदी पर। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा यह जो चेनाब नदी है यह किसकी सहायक नदी है? तो यह सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी, आप याद कर लीजिएगा। जो चिनाब नदी है यह सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है। इसके बाद अगली नदी कौन सी एग्जाम्पल में थी? आपकी रावी नदी, इंपॉर्टेंट है। रावी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो रोहतांग दर्रे के निकट से जो है आपकी रावी नदी निकलती है। पहली चीज़ आपको याद रखनी है, हिमाचल प्रदेश में जो रोहतांग दर्रा स्थित है, यहाँ इसी के निकट से जो है आपकी रावी नदी निकलती है। इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। सी उल, सीउल हो गई, इसके अलावा आपकी बैरा हो गई। ये इंपॉर्टेंट नदियां हैं जो आपकी रावी की सहायक नदियां हैं। इसके बाद चिनाब रावी जो है आपकी यह चेनाब नदी की सहायक है। और रावी की सहायक नदियां आपकी हो जाएंगी सीउल और बैरा, और रावी किसकी सहायक है? तो रावी जो आपकी चेनाब की सहायक नदी है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। यह प्रश्न आपसे यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। वहीं रावी नदी के, रावी नदी पर कौन सी परियोजना है तो आप नोट डाउन कर लीजिएगा, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, चमेरा परियोजना, आप नोट डाउन कर लीजिएगा यहाँ पे चमेरा परियोजना, यह आपको मिलेगी कहाँ पर? तो रावी नदी पर मिलेगी आपको चवे चमेरा परियोजना। इसके अलावा थीन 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 परियोजना भी आपको मिलेगी रावी नदी पर। तो ये परियोजनाएं भी आपको याद रखनी है साथ में। इसके बाद ब्यास नदी की अगर हम बात करें तो रोहतांग दर्रे के निकट ब्यास कुंड से जो है इसका उद्गम होता है ब्यास नदी का। यह हरिके नामक स्थान पर सतलुज से मिल जाती है और यहीं पर जो है हरिके बैराज बैराज का भी निर्माण किया गया, यानी कि हरिके नामक स्थान पर जो है ब्यास नदी सतलुज नदी में मिल जाती है और इसी हरिके नामक स्थान पर जो है आपका हरिके बैराज का निर्माण किया गया है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। तथा हरिके बैराज से ही इंदिरा गांधी नहर का निर्माण किया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना, भारत की जो सबसे <clears throat> लंबी नहर है, आप याद कर लीजिएगा, भारत की जो सबसे लंबी नहर है जिसका नाम इंदिरा गांधी नहर है, यह कहाँ से निकाली गई है? तो यह आपकी हरिके बैराज से ही निकाली गई है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा ब्यास नदी का जो <clears throat> प्रवाह है यह केवल भारत में है, तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका क्या है देख लेते हैं। यहाँ पे चार नदियों जो एग्जाम्पल में आपके थी चार नदियां, इनको मैंने पूरे डिटेल में आपको बता दिया है। इसके बाद अगले इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने है, यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किन नदियों के मिलन स्थान पर हरिके बैराज स्थित है। तो मैंने आपको अभी बताया है ब्यास और सतलज। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने आपको बताया था, और ब्यास नदी जो है जाकर सतलज नदी में मिल जाती है और यहीं पे जो है आपका हरिके बैराज स्थित है। तो ब्यास और सतलज आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। और इसे हरी इसी हरिके बैराज से ही आपकी इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा के दाएं तट से मिलने वाली नदी है? इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे हम गंगा नदी की बात करने जा रहे हैं, पूरे डिटेल में यहाँ पे हम गंगा नदी की बात करेंगे। तो गंगा नदी में बाएं तट से मिलने वाली, दाएं तट से, सॉरी दाएं तट से मिलने वाली नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो गंगा में दाहिने से मिलने वाली नदियाँ आपको मिलेगी यमुना, सोन हो गई, आप याद कर लीजिएगा यमुना सोन हो गई, ये आपकी गंगा में दाएं तट से मिलती हैं।
यमुना हो गई, सोन हो गई और टोंस, ये तीनों नदियाँ जो है आपकी गंगा में दाएँ तट से मिलने वाली। इसके अलावा कर्मनाशा नदी भी, इसके अलावा जो है कर्मनाशा भी आप याद कर लीजिएगा, कर्मनाशा नदी भी गंगा में दाएँ तट से मिलती है। यानी कि यमुना हो गई, टोंस हो गई, सोन हो गई और कर्मनाशा नदी हो गई, ये चारों नदियाँ आपकी गंगा नदी की में दाएँ तट से मिलने वाली नदियाँ हैं। वहीं गंगा नदी में बाएँ तट से मिलने वाली कौन कौन सी नदियाँ हैं, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पूरा डिटेल लिखा हुआ है, बाएँ तट से मिलने वाली नदियाँ। तो रामगंगा हो गई, गोमती हो गई, घाघरा हो गई, गंडक हो गई, बागमती हो गई, कोसी हो गई, महानंदा हो गई, ये सब नदियाँ आपकी जो हैं बाएँ तट से, बाएँ तट से मिलने वाली नदियाँ हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ये सभी आपकी सहायक नदियाँ किसकी हैं, तो गंगा की सहायक नदियाँ हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ पे गंगा नदी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैंने यहाँ पे अपलोड किया हुआ है, इसको भी आप एक बार देख लीजिएगा। सॉरी, यहाँ पे फैक्ट बाद में आपको मिलेगा। यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिए यहाँ पे कि कुछ स्थान है और यहाँ पे नदी का कौन कौन से नदियों का संगम होता है, इनको आपको देख लीजिएगा। यहाँ से प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो विष्णु प्रयाग में जो है आपका संगम होता है धौली गंगा और अलकनंदा का। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं धौली गंगा और अलकनंदा का जो आपका संगम होता है ये आपका कहाँ पर होता है, तो विष्णु प्रयाग में होता है। कर्णप्रयाग में संगम होता है पिंडार और अलकनंदा का। रुद्रप्रयाग में संगम होता है आपका मंदाकिनी और अलकनंदा का, और देवप्रयाग में आपका संगम होता है भागीरथी और अलकनंदा का। तो ये संगम वाले स्थान आपको याद रखने हैं। यहाँ से प्रश्न कई बार एग्जाम में देखने को मिलता है। वही चीज़ यहाँ पे जो मैंने आपको बताई, यहाँ पे पिक्चर के फॉर्म में मैंने अपलोड की हुई है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पे अलकनंदा नदी के तट पर आपको बद्रीनाथ का मंदिर मिलेगा, मंदाकिनी नदी के तट पर आपको केदारनाथ का मंदिर मिलेगा। वही चीज़ जो मैंने आपको पीछे बताई वही चीज़ यहाँ पे फिगर के फॉर्म में है, तो इसको आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ से प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, राष्ट्रीय जलमार्ग एक का जिन निर्माण है निम्न में से किस नदी पर किया गया, यानी कि नेशनल वाटरवे वन का निर्माण यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि किस नदी पर किया गया है। तो आप याद कर लीजिएगा, राष्ट्रीय जलमार्ग एक का जो निर्माण है यह किया गया है आपका गंगा नदी पर। कहाँ पर? तो गंगा नदी पर जो है आपका किया गया है राष्ट्रीय जलमार्ग एक का निर्माण। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इलाहाबाद से हल्दिया तक, आप याद कर लीजिएगा, इलाहाबाद से हल्दिया तक आपका राष्ट्रीय जलमार्ग एक है जो कि गंगा नदी पर ही बनाया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली प्रश्न आपसे एग्जाम में यहाँ से पूछा जा सकता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अलकनंदा नदी के तट पर कौन सा फेमस मंदिर अवस्थित है? तो मैंने आपको अभी बताया, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पिक्चर में, यहाँ पे पूरी पिक्चर आपको क्लियर हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बद्रीनाथ से होते हुए आपकी अलकनंदा नदी आ रही है। तो अलकनंदा नदी के तट पर आपका बद्रीनाथ का मंदिर है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये मंदाकिनी नदी है। तो मंदाकिनी नदी के तट पर आपको देख दिख पा रहा होगा ये केदारनाथ का मंदिर स्थित है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, यहाँ पर आपको गंगा नदी से रिलेटेड बहुत सारे फैक्ट आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आइए बात कर लेते हैं। गंगा नदी की यहाँ पे कुल लंबाई लिखी गई है, कितनी है? तो गंगा नदी की कुल लंबाई आपको मिलेगी 2525 किलोमीटर तथा इसका मुहाना है बंगाल की खाड़ी में, कि गंगा नदी जो है आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। और भारत की नदियों में सबसे बड़ा जो अप-, अपवाह तंत्र है वह गंगा नदी का है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। 2008 में गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा मिल गया था, इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2017 में उत्तराखंड उच्च न्यायालय ने गंगा और यमुना नदी को जीवित मानव का दर्जा दिया था। गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर आपको मिलेगा कानपुर, इंपॉर्टेंट है। गंगा नदी अपने प्रवाह क्रम में निम्न नामों से जानी जाती है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ से जो भी प्र-, यहाँ जो भी फैक्ट मैंने यहाँ पे अपलोड किए हुए हैं इनको कम से कम आप याद कर लीजिएगा। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं गंगा नदी से रिलेटेड, क्योंकि गंगा नदी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नदी है, नदी है हमारी। तो यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके बन सकते थे गंगा नदी से रिलेटेड, उनको मैंने यहाँ पे अपलोड किया हुआ है। वीडियो को पॉज करके आप इसको एक बार इत्मीनान से पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे हम ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में पूरे डिटेल में बात करने वाले हैं। तो अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी को हम दिहांग के नाम से जानते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका अब यहाँ पे बी जो है बिल्कुल सही है। ब्रह्मपुत्र नदी का बहुत सारा नाम है, जिसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करेंगे। तो आइए बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पे मैंने मेंशन की हुई है। सबसे पहले इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो तिब्बत में मानसरोवर के निकट, तिब्बत में मानसरोवर के निकट से जो है चेम युंग डुंग नामक हिमनद से जो है <coughs> ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम होता है। इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? सुबनसिरी हो गई, जिया हो गई, भरेली को हम कामेंग भी कहते हैं, तिस्ता हो गई, मानस हो गई, ये आपकी दाहिने से मिलने वाली नदियां हैं। इसके अलावा बाएं से कौन कौन सी इसकी सहायक नदियां हैं? तो दिबांग हो गई, लोहित हो गई, कापली हो गई, धनसिरी हो गई, ये सभी बाएं तट से मिलने वाली नदियां हैं आपकी ब्रह्मपुत्रा की, तथा ये सभी आपकी सहायक नदियां हैं किसकी? तो ब्रह्मपुत्रा की। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यह जो आपकी नदी है ब्रह्मपुत्र नदी आपकी बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। और राष्ट्रीय जलमार्ग दो जो आपका सादिया से धुबरी तक बनाया गया है, यह ब्रह्मपुत्र नदी पर ही बनाया गया था। फैक्ट आपको याद रखना है, राष्ट्रीय जलमार्ग दो जो है आपका सादिया से धुबरी तक जो है यह ब्रह्मपुत्र नदी पर ही बनाया गया है। वहीं नेशनल वाटरवे वन यानी कि राष्ट्रीय जलमार्ग एक आपका गंगा नदी पर बनाया गया था इलाहाबाद से हल्दिया तक। इसके अलावा गंगा ब्रह्मपुत्रा नदी के बहुत सारे नाम हैं। तो तिब्बत में जहाँ से इसका उद्गम होता है इसको हम वहाँ पे सांगपो कहते हैं। इसके बाद जब तिब्बत से ये भारत के भारत में प्रवेश करती है अरुणाचल प्रदेश के रास्ते, तो अरुणाचल प्रदेश में इसको हम दिहांग कहते हैं। इसके अलावा जब अरुणाचल प्रदेश के बाद यह असम में प्रवेश करती है तो असम में इसको हम ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जानते हैं। इसके अलावा जमुना उत्तर असम के बाद जब यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है, यानी कि उत्तर बांग्लादेश में जब यह पहुँचती है इसको हम जमुना कहते हैं। इसके अलावा मध्य बांग्लादेश में जब यह गंगा नदी से मिल जाती है तो इसको हम बोलते हैं पद्मा बोलते हैं। और जब यह दक्षिण बांग्लादेश पहुँचती है तो इसको हम मेघना के नाम से जानते हैं। ये सभी नाम आपके ब्रह्मपुत्र नदी के हैं, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। चलिए कमेंट बॉक्स में आप हमें बताइए कि जो ब्रह्मपुत्र नदी है यह किस नाम से जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती है, यानी कि जब बंगाल की खाड़ी में आपकी ब्रह्मपुत्र नदी गिरती है तो इसका क्या नाम रहता है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पूरा डिटेल मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किस नदी को हम खूनी नदी के नाम से जानते हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा सकता है। खूनी नदी के नाम से हम किस नदी को जानते हैं? तो इसमें से आपकी खूनी नदी कौन सी है भैया? तो इसमें से आपकी खूनी नदी हो जाएगी लोहित। तो आप याद कर लीजिएगा, लोहित को हम खूनी नदी के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन जो आपका यहाँ पे है, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित नदी पर, निम्नलिखित नदियों में से किस पर धुआंधार जलप्रपात स्थित है? आपको बताना है कि जो धुआंधार जलप्रपात है किस नदी पर अवस्थित है, आपको बताना है उस नदी का नाम, इंपॉर्टेंट है। तो आपको याद रखना है धुआंधार जलप्रपात आपको मिलेगा नर्मदा नदी पर, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, नर्मदा नदी पर ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अब ऑप्शन में आपके यहाँ पे चार नदियाँ दी गई हैं, तो आइए इन चारों नदियों के बारे में पूरे डिटेल में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे चार नदियों के बारे में मैंने लिखा हुआ है। सबसे पहले बात करेंगे हम ताप्ती या तापी रिवर के बारे में। तो यहाँ पे ताप्ती नदी का उद्गम आप यहाँ देखिएगा, मध्य प्रदेश के बैतूल जिले का जो मुल्तई नामक स्थान है, यहीं से आपकी यह नदी निकलती है ताप्ती नदी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। तथा यह सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के मध्य भ्रंश घाटी से प्रवाहित होती है। तो यह यह नदी जो है आपकी भ्रंश घाटी का एग्जाम्पल, यानी कि भ्रंश घाटी से होकर बहती है और यह अरब सागर के खंबात की खाड़ी में गिरती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा यह सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के मध्य से होकर बहती है। यह जो नदी आपकी है एस्चुरी का निर्माण करती है, तो यह फैक्ट आपको याद रखना है। तथा यह अरब सागर में गिरती है। इसके बाद सूरत इसके तट पर स्थित है, यानी कि ताप्ती नदी के तट पर जो है सूरत शहर स्थित है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में यह पूछा जा सकता है। इसके बाद यह जो है कहाँ पर गिरती है, तो अरब सागर में जो है आपकी गिरती है, मैंने आपको बता दिया खंबात की खाड़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नर्मदा नदी की अगर हम बात करें तो इसका उद्गम आपका अमरकंटक के पठार से होता है। पहली चीज़ आपको याद रखनी है, नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है, तो अमरकंटक के पठार से होता है आपका नर्मदा नदी का उद्गम, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यह नदी भी आपकी भ्रंश घाटी से होकर बहती है, विंध्य पर्वत और सतपुड़ा पर्वत के मध्य। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। आपकी ताप्ती नदी जो थी आपकी सतपुड़ा व अजंता श्रेणी के मध्य से होकर बहती थी, और आपकी जो नर्मदा नदी है यह विंध्य और सतपुड़ा पर्वत के मध्य से होकर बहती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद एस्चुरी का निर्माण करती है अभी, यानी कि नर्मदा और ताप्ती दोनों जो है भ्रंश घाटी की नदियां हैं और ये दोनों नदियां एस्चुरी का निर्माण करती हैं और ये अरब सागर में बंगाल की खा, मतलब अरब सागर की जो खंबात की खाड़ी उसी में जाकर आपकी गिर जाती है, मिल जाती है आपकी नर्मदा नदी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा नर्मदा नदी पर कौन सी इंपॉर्टेंट परियोजनाएं हैं इनको आइए देख लेते हैं। तो नर्मदा नदी पर आपको मिलेगी सरदार सरोवर परियोजना, आप याद कर लीजिएगा। नर्मदा नदी पर आपकी कौन सी परियोजना बनाई गई है? तो नर्मदा नदी पर आपकी बनाई गई है सरदार सरोवर परियोजना। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने है। अब प्रश्न क्या नदी है यहाँ पे गोदावरी रिवर यहाँ पे ऑप्शन में थी, तो इसका उद्गम आपका होता है महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर से आपकी गोदावरी नदी निकलती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर से यह गोदावरी नदी आपकी निकलती है। यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। आपकी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है आपकी गोदावरी नदी। इसको हम दक्षिण की गंगा के नाम से भी जानते हैं। और इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो पेन गंगा वर्धा हो गई, पेन गंगा वर्धा, वेन गंगा इंद्रावती, प्राणहिता, सबरी, प्रवरा, मानेर, मंजीरा, ये सभी आपकी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नदियां हैं किसकी? तो आपकी गोदावरी की सहायक नदियां हैं। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। तथा इसका जो उद्गम है आपको मिलेगा महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर से, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। नासिक जिले के निकट, यानी कि पश्चिमी घाट पर्वत में जो नासिक जिला है उसी के निकट जो त्र्यंबकेश्वर है, यहीं से आपकी यह नदी निकलती है गोदावरी। कृष्णा नदी के नदी की अगर हम बात करें तो इसका उद्गम आपका होता है महाबलेश्वर के निकट से महाराष्ट्र में, और बंगाल की खाड़ी में यह गिरती है और डेल्टा का निर्माण करती है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। जो आपकी कृष्णा नदी है कहाँ पर गिरती है? तो कृष्णा आपकी गिरती है बंगाल की खाड़ी में। कहाँ पर गिरती है? तो यह नदी आपकी बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। इसके अलावा इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो कोयना हो गई, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, इसके अलावा माल प्रभा, भीमा, तुंगभद्रा, मूसी, ये सभी इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ किसकी हैं? तो ये कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के मध्य जो है जल का विवाद है, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। इसके अलावा कृष्णा नदी पर कौन सी इंपॉर्टेंट परियोजना बनाई गई है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि कृष्णा नदी पर कौन सी इंपॉर्टेंट परियोजनाएं बनाई गई हैं, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इसके बाद <clears throat> इसके बाद आपका अगला प्रश्न आपके सामने है। यहाँ पे आप देख लीजिए प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो ये अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ यहाँ पे हैं, नर्मदा, ताप्ती, माही, साबरमती, पेरियार, मांडवी, जुआरी, ये सभी आपकी अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ हैं और बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली कौन कौन सी प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ हैं? तो सुवर्ण रेखा हो गई, वैतरणी हो गई, ब्राह्मणी हो गई, गोदावरी हो गई, कावेरी हो गई, महानदी, कृष्णा, ये सभी आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ हैं तथा ये सभी नदियाँ जो आपकी हैं प्रायद्वीपीय भारत की नदियों का एग्जाम्पल है। इसके बाद प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो मैंने आपको अभी बताया था प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी आपकी है गोदावरी नदी, यानी कि ऑप्शन आपका ये यहाँ पे बिल्कुल सही है, गोदावरी नदी। भारत की उस नदी का आपको नाम बताना है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, इंपॉर्टेंट है। तो कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? तो आप नोट डाउन कर लीजिएगा, माही नदी। जो माही नदी है यह कर्क रेखा को दो बार काटती है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। माही नदी जो है आपकी कर्क रेखा को दो बार आपस में काटती है। तो इस प्रकार से दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट जो प्रश्न आपके नदियों से बन सकते थे और भारत की, इनको हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। इस सीरीज़ का अगला भाग हम जल्दी अपलोड करेंगे। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.